नमस्कार किस्सा यूपी का देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ दिव्यासिंग लोगसभा चुनाव के दूसरे चरण की वोटिंग के बीच AIMIM प्रमुक असदुदीन ओवैसी का बढ़काओ बयान सामने आया है बनारस पहुचे ओवैसी ने जनसभा के दौरान मुस्लिम समुदाय को खूब बढ़काने की कोशिस की इसके लिए उसने मिट्टी में मिल चुके माफिया मुकतार अंसारी और अतीक का सहारा लिया ओवैसी ने मुकतार अंसारी का नाम लेकर कहा कि मैं किसी के बाप से डरने वाला नहीं हूँ मुकतार एक इंसान था, जुदिशल कस्टरी में था, उसे जहर दे कर मार दिया वह शहीद है और शहीदों के बारे में कहा गया है कि शहीदों को मुरधा कभी मत कहूँ वजिन्दा है साथ ही अतीक अहमद की हत्या पर भी सवाल खड़े करती है ऐसे में सवाल ये है कि इस तरह के जहरीले बयान के पीछे ओवैसी का असली मकसद क्या है इसे पर चर्चा करने के लिए मिरे साथ स्टूडिय मौझूद है कैपिटल टीबी के एग्जेकिटिव एडि अंसारी को जहर देकर उसकी हत्या कर दी गई तो ये कोई गलत बात नहीं है हो सकता है अगर जहर से ही उसको मरना था तो मर जाना चाहिए वो तो इतना दिन तक जिंदा रहके इस पृथिवी के लिए बोज का काम किया है उसको सहीद कहना ये गलत बात है अगर वो कहता है कि शहादत दी है मुक्तार अंसारी ने तो ये उसने गलती कर दी है अपने उपर आफ़त मोल ले लिया है ओवैसी ने कई बाते कही बनारस की रेली में भी उसने जिस तरीके की बाते कही है वो दिखाता है आगे मुसल्मानों का भविस हिंदुस्तान में क्या है और अभी मुसल्मान जो पिछले सतर सालों से बेखौफ थे आज खौफ जदा क्यूं है ये उबैसी के उस भाषन का नतीजा है जो उसके अंदर के डर को दिखा रहा है ऐसे भी कहा जाता है कि जब व्यक्ति अंदर से डरा होता है तो चेहरे को बिल्कुल स्टफ करके रखता है और अपनी आवाज को और तेज करता है दीरे-दीरे कि लोगों को ये आभास न हो कि हम डरे हुए है वैसी तो इस समय दो तरह के डर से ग्रसित है एक तरह से पहला डर उसको है कि इस बार हैदराबाद का इसलामिक किला दोस्त होने वाला है इसलिए ये इतने दिनों तक उस किले से बाहर नहीं निकला अचानक से जब सवाल उटने लगे कि वैसी सिर्फ हैदराबाद का नेता है या उत्तर परदेश में बिहार में ये चुनाब लड़ता है तो वहाँ पर भी परचार करने जाएगा ये सवाल उट रहे थे पहले चरण के मतदान में वो कहीं नहीं निकला दूसरे चरण के मतदान के समय वो निकला और इस बीच जितने सवाल उठे कि आकिरकार ये हैदराबाद छोड़कर बाहर क्यूं निकल रहा क्यूं डरा हुआ है डरा हुआ तो है क्योंकि माधवी लता ने डरा दिया है एक तीर से पूरे इसलामिक कीले को ध्वर्ष्ट करके रख दिया है और एक के बाद एक ये जो ओवैसी का फरजी वाड़ा पकड़ा गया इससे भी परिसानी उसकी बड़ी है क्योंकि ओवैसी वहाँ पर फरजी वोटरों से जीता रहा ऐसा नहीं है कि हैदराबाद के जो कंस्ट्वेंस्री है लोकसवा की उसमें ओवैसी का इतना वर्चस्व है या फिर मुसल्मान इतने ज़्यादा संक्या में है जिसके कारण ओवैसी धाई लाग तीन लाग वोटों से जीता रहा पिछली बार वो दो लाग अठासी हजार वोट से जीता लेकिन इस बीच क्या हुआ इस बीच ये हुआ कि माधवी लता ने कंप्लेन किया था कि देखिए कैसे यहाँ फरजी वोटर हैं कितने फरजी वोटर हैं और इसके लिए वहाँ पर एलेक्सन कमिशन ने वोटर लिस्ट का वेरिफिकेशन किया और उसको नाम दिया गया प्यूरिफिकेशन पांच लाख एक तालिस जार वोटर फरजी थे उसको कैंसल कर दिया गया है जिसमें से तीन लाख से जादा तो ओवैसी के छे त्रियाने की हैद्रावाद लोगसवाचेतर से है उसमें साथ विधान सवाचेतर पढ़ता है और ये फरजी वोटर अलग अलग तरीके से वहाँ पर वोटिंग करते थे एक विधान सवाचेतर के जो लोग हैं वो दूसरे विधान सवाचेतर में भी अपना नाम आधार कार्ट बना लिया वहाँ पर वोटर आईडी कार्ट बना लिया कैसे वहाँ के मुसलमानों से साथ गाट करके वहाँ पर रिस्टिशल सर्टिफिकेट बना लिया और उस महले का भी वोटर बन गया तो ये एक बिधान सभाचेतर से हटो दूसरे बिधान सभाचेतर में भी लानी की एक वोटर दो-दो वोटर आइडी कार्ड रखे हुए है और एक ही लोकसभाचेतर में कई कबके मर चुका है और उसको भी जिन्दा रखे हुए है जो अभी जन्मा नहीं है उसका भी वोटर लिस्ट में नाम है जो 18 साल का भी नहीं हुआ उसका भी वोटर लिस्ट में नाम है ऐसे 3 लाग से ज्यादा वोटर तो गायव हो गए ओवैसी के अपने छितर में इसलिए ये डरा हुआ है इस बार ये घर से निकलने में डर रहा है ये भाशन बाजी हैदराबाद में ऐसा नहीं कर रहा है हैदराबाद में ये हिंदूों की बात नहीं कर रहा है हैदराबाद में परधान मंत्री नरेदर बोदी के खिलाब नहीं बोल रहा है लेकिन उत्तर पर्देस में आकर उसकी जुवान खुली और उसने पहले पियम मोदी के खिलाब बोला कि पियम मोदी जो बोल रहे हैं घुस पैठिये के बारे में ये सही नहीं है कि सारे मुसल्मान घुस पैठिये हैं अगर सारे मुसलमान घुजपैटी है नहीं हैं तो ये इतने बड़ी दाड़ी और इतना बड़ा टोपी लगा के जो ये सिरवानी जैसा ड्रेस पान के हैदरावा से निकल कर ये ओवैसी घूमता है ये ड्रेस क्या हिंदुस्तान के 10,000, 20,000 सालों के इतियास में किसी व्यक्त पराओं में ऐसे दाड़ी वाले टोपी वाले और सेरवानी पानने वाले लोग दिखे जो हमारे देवी देवताओं का ड्रेस है उसमें भी दिखे क्या हराप्पा मोहन जोदोड़ा के सबता में उस समय के जो लोगों के ड्रेस दिखाई पड़े मुर्तिया सामने आई है उ उसमें ऐसे दाड़ी टोपी वाले लोग दिखे तो घुसपैटिया कैसे नहीं हो घुसपैटिया का मतलब क्या होता है अगर पीम मोदी ने कहा तो ये जो बार बार उसका विरोध कर रहा है उसको ये समझना चाहिए घुसपैटिया का मतलब क्या होता है घुसपैटिया का मतल तुम तेह नहीं करोगे कि इस साल इस दिन इस समय के बाद और इस समय के पहले हम ये डेट निर्दारित करेंगे तारिक निर्दारित करेंगे अगर किसी के घर पर कोई कबजा करके बैठा है मतलब गुशपैटिया है और वो दस दिन पहले कबजा करके बैठा तो वो पैटिया नहीं कहलाएगा ऐसा तो हो नहीं सकता डिफिनिशन तो एक ही है यह हम तै करेंगे क्योंकि हम यहां के हैं हिंदुस्तान हिंदुस्तान रहा है और हम यह तै करते हैं कि 11 सताब दी उस समय जब मुस्लिम आक्रमन हुआ उस से पहले जब साथ तो इस्वी में इन कासिम आया सिंद तक पहुँचा उस समय हम डेट निर्धारित करेंगे क्योंकि हर स्टेट में अगर देखा जाए तो कोई भी ट्राइवल स्टेट जो होता है आदिवासी छेतर चाहे चतिस गड़ो या फिर यहां तक की हिमाचल प्रदेश है पहाड़ी छेतरों में यह एक डोमिसाइल पॉलिसी होती है यानि कि वहां का डोमिसाइल कौन होगा वहां का स्टेट का नागरिकता देश की होती है डोमिसाइल स्टेट का होता है तो वहां पर निर्धारित किया जाता है 80 साल पहले से जिसका यहां पर जड़ रहा है वो यहां इस स्टेट का डोमिसा 70 साल पहले 60 साल पहले ये निर्धारित किया जाते हैं तारीक तो किसी देश के लिए रास्ट के लिए ये कैसे निर्धारित किया जाएगा तो हम तो यही मानते हैं कि तुम घुसपैटिये हो क्योंकि तुम्हारी जड़े यहां पर नहीं है तुम सनातन परंपराओं के नहीं हो तुम अभी तक अरबी मूलके माने जाओगे क्योंकि अरब से तुम्हारा जुडाव है तुम अपने धर्म के अंतिम पड़ाओं में या जाता है चार धाम की यातरा करने जाता है गंगोत्रिय ये मनोत्री जाता है वो कन्या कुमारी से लेकर काशी तक जाएगा वो हिमाले ते लेकर वहां अमरनाथ की यातरा पर जाएगा तुम कहां जाओगे हिंदुस्तान में कोई जगा बताओ जहां पर तुम जाओगे तुम सौदी अरब मक्का, मदीना जाओगे हज करने जाओगे तो फिर तुम यहां के कैसे तुम तो घुस पैठी है यो इसलिए ओवैसी घुस पैठीा है और ये वो मान ले या ना माने हम लोग यानि हिंदुस्तान के हिंदूओं को ये मानना चाहिए कि ये घुस पैठी है ये यहां पर पैदा नहीं हुआ इसकी जड़े अभी भी अरब में ही है इसलिए इसका ड्रेस, खान, पान, तरीका जीवन, सहली, रांसन सारा अरवी है ये अरवी नसल के लोग है हिंदुस्तानी कभी नहीं हो सकता इसलिए ओवैसी ने जो अतीक हमद, मुक्तार अंसारी की बात की इन लोगों को शहीद बता रहा है ये इसकी यही मानसिक्ता को दिखाता है कि अरवी मुल्के लोग अपने लोगों के लिए क्या विचार रखता है, इस देश की विवस्था सरकार के उपर इसे भरोसा नहीं है, इसलिए ये बच के चला गया उत्तर परदेश से ठीक ठाक चला गया ये तो बड़ी बेजिती की बात है वैसी की पिटाई होनी चाहिए थी उसी मंच पर जैसे ही है मुक्तार अंसारी को शहीद बताता है जहर देनी की बात एक आरोप है चलो उसकी जाच हुई है और कैसे उसकी मौत हुई ये सब के सामने है ये डाक्टर पुस्माटरम रिपोर्ट में बताया लेकिन ये जो तुम शहीद बोल रहे हो ये चोर लुटेरे माफिया आतंकियों को जिसके उपर आतंक वाद का मुकदमा चलना चाहिए ये अतिकहम जैसे लोग जो कि पाकिस्तान से लेके थाइलेंट तक अपना नेटवर्क चला रहा था आईएसाई को अपने साथ रखे हुए था ये आईएसाई का एजेंट का काम करता था इन लोगों को आतंकियों को तुम शहीद बताओगे और तुम उत्तर परदेश से ठिक ठाक जा रहे हो ये हमारे लिए सोचने का विसा है कि इसे ठिक ठाक नहीं जाने देना चाहिए इसे तो कुछ न कुछ सबक मिलना चाहिए और इसकी तयारी भी हो रही है इस बार नहीं देखेगा इस बार तो इसकी हार लगबग तैमानी जा रही है अगर बहुत जादा कुछ गड़बर नहीं हुआ तो लेकिन उसके बावजूद इसकी सजा खत्म नहीं होने वाली है ये यहां से भागेगा क्योंकि जिस तरीके का जहरीला इंसान ये है नाग का फन कुछलना जरूरी होता है उसको खत्म करने के लिए इसके भी फन कुछले जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद से तमाम चान का है धन्यवाद तो AIM-AIM प्रमुख असदुदीन ओवैसी जहां भी जाता है जबान से जहर ही उकलता है लेकिन शायद उसको पता नहीं है कि UP में आकर इस तरह की बयान बाची करना उसको भारी पढ़ सकती है क्योंकि CM योगी भी ऐसे नफरत फैलाने वाले लोगों पर नजर बनाए हुए है और उनका तगड़ा इलाज किया जा रहा है किस्ता यूपी का में आज के लेतना ही अगर आपने अबे तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कलेजे हमारे वीडियो को लाइक किजे शेर किजे साथ हमारे वीडियों पर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी धन्यवाद